Dmitri Ivanovich Mendeleev ने केमिस्ट्री की दुनिया में एक बेहद ऐतिहासिक किरदार निभाया। उन्होंने हमें न सिर्फ एलिमेंट्स को समूह में रखने का सबसे आसान और कुशल तरीका बताया, बल्कि एलिमेंट्स की periodic classification की नींव भी रखी जिसे हम आज भी इस्तेमाल करते हैं। तो इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करते हैं कि मेंडलीव ने कैसे और क्या काम किया। जब मेंडलीव ने अपना काम यानी एलिमेंट्स को समूह में डालना और व्यवस्थित करना शुरू किया, तब उन्हें लगभग पूरे 63 एलिमेंट्स के बारे में पता था। वो इस बात पर अटल थे कि वो एलिमेंट्स को उनके फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज के हिसाब से लगाएंगे। उन्हें पता था कि केमिकल प्रॉपर्टीज को समझने के लिए उन्हें एलिमेंट्स को एक दो स्टैंडर्ड एलिमेंट्स के साथ रिएक्ट करना पड़ेगा। इसके लिए उन्होंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को चुना। पर क्यों? मेंडलीव ने एलिमेंट्स को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करने के बारे में इन वजहों से सोचा। वो बहुत रिएक्टिव होते हैं, वो बहुत आसानी से मिल जाते हैं और वो ज्यादातर सभी एलिमेंट्स के साथ कंपाउंड बना लेते हैं। हाँ, इससे उन्हें सभी रिएक्टिंग एलिमेंट्स की केमिकल प्रॉपर्टीज समझने में मदद मिली। बाद में इस तरीके को आसान बनाने के लिए उन्होंने हर एलिमेंट की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को 63 अलग-अलग कार्ड्स पर लिखा। इसके बाद उन्हें इन कार्ड्स को सिर्फ अरेंज करना था, पर यह उतना आसान नहीं था। तो उन्होंने उन कार्ड्स को एटॉमिक मासेस के बढ़ते क्रम के हिसाब से लगाना शुरू कर दिया। जब वो ये सारे कार्ड्स अपने दीवार पर चिपका चुके थे, उन्होंने दो हैरान कर देने वाली चीजें देखी। पहली चीज ये थी कि पूरी टेबल जो उन्होंने बनाई थी उसमें कुछ खाली जगहें थी। ये जगहें उन एलिमेंट्स के लिए थी जो तब तक नहीं खोजे गए थे। पर मेंडलीव को पूरा यकीन था कि खोए हुए एलिमेंट्स मौजूद हैं और उन्हें बस खोजे जाने की देर है। न सिर्फ ये, बल्कि उन्हें उन एलिमेंट्स की विशेषताओं के बारे में पता था और उन्होंने उनकी विशेषताओं को पहले ही आंक लिया था। बाद में जब एलिमेंट्स को खोजा गया तब पता चला कि मेंडलीव ने जो विशेषताएं आंकी थी वो बिल्कुल सही थी। दूसरी बात जो मेंडलीव ने देखी वो ये थी कि एलिमेंट्स की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज बार-बार दोहरा रही थी। जब उन्हें सिस्टमैटिक तरीके से व्यवस्थित किया गया तब पता चला कि एलिमेंट्स की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज एक ही इंटरवल या फ्रीक्वेंसी पर बार-बार दोहरा रही थी। इसके साथ मेंडलीव ने एक नया लॉ बनाया। उन्होंने उसका नाम रखा पीरियोडिक लॉ। इस लॉ के हिसाब से properties of elements are periodic functions of their atomic masses. तो अब हम इससे क्या समझें? आइए इसे आसान बनाने के लिए इस स्टेटमेंट को हम टुकड़ों में समझते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स का मतलब है टेबल में पाए जाने वाले सभी एलिमेंट्स की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज।
Are the periodic functions का मतलब है वो जो नियमित अंतराल पर बार बार दोहराए जाते हैं, और आखिर में आता है ऑफ their atomic masses, जिसका मतलब है जब हम उन्हें एटॉमिक मासेस के बढ़ते क्रम में लगाते हैं। तो क्या हम आसान शब्दों में कह सकते हैं कि जब एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक मासेस के हिसाब से बढ़ते क्रम में लगाया जाता है, तब वो नियमित अंतराल पर एक जैसी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज दिखाते हैं। हाँ, मेंडलीव का भी यही मतलब था। इसी तरह मेंडलीव ने मॉडर्न periodic table की नींव रखी। पर क्या मेंडलीव के इस महान योगदान में कोई कमी नहीं थी? हाँ, कुछ थी जो समय के साथ सामने आई। चलिए मेंडलीव के काम की सफलताओं और कमियों के बारे में हम अगले वीडियो में बात करते हैं।